हे गाइस देखो आज मैं आपको बताऊंगा फॉरेन इन्वेस्टर्स, ठीक है, फॉरेन इन्वेस्टर्स। देखो फॉरेन इन्वेस्टर्स बेच भी रहे हैं और ख़रीद भी रहे हैं, दोनों काम कर रहे हैं ये लोग साथ में, ठीक है। तो जो चीज़ अच्छी है उसको ख़रीद रहे हैं और जो चीज़ अच्छी नहीं है उसको नहीं खरीद रहे हैं करके बेच रहे हैं, वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं। अब देखो आप लोगों ने सुना होगा कि फॉरेन इन्वेस्टर्स बेच रहे हैं, बिल्कुल सही, लेकिन सर उससे पहले ख़रीदा भी तो होगा, ख़रीदा भी तो होगा, बिल्कुल। और जब ख़रीदा होगा तो सर बेच रहा है तो प्रॉफिट किया है, बिल्कुल। तो कोई भी इंसान खरीद के बेचेगा ही बेचेगा, बिल्कुल सही है। तो जब खरीदा क्यों नहीं बताया, जब बेचा तब क्यों बता रहा है? बात समझ में आ रही है? क्यों बेच देना, आप कहानी खत्म है, आप किसी को बता दो कोई फायदा नहीं है। लेकिन जब खरीदा तो कुछ लोगों को बता दो तो वो लोग एडवांटेज ले लेते हैं, समझते हैं, थोड़ा रिसर्च करते हैं, खुद का थोड़ा दिमाग लगाते हैं और एडवांटेज ले लेते हैं, ठीक है। तो बेचा ये इंपॉर्टेंट नहीं है, खरीदा ये इंपॉर्टेंट है। और बोलेंगे सर खरीदते तो ये लोग बहुत कम है, तो यही तो चीज़ है सर। मैं आपको बोलूँगा हर चीज़, हर चीज़ अमृत नहीं होती है ना, है कि नहीं है? यही चीज़ मैं आपको बोलता हूँ सारे। तो इसलिए क्या होता है कि कुछ चीज़ें ही बहुत अच्छी होती है, सारी चीज़ें नहीं, ठीक है। तो दिखाता हूँ मैं आपको 22,000 करोड़ का ऑर्डर बुक है सर कंपनी के पास, 22,000 करोड़ का। FIIs, ठीक है, फॉरेन इन्वेस्टर्स इंक्रीज स्टेक, देख लीजिए इन्होंने और ख़रीदा है। तो ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा। तो सर कौन सी कंपनी है तो मैं आपको डायरेक्ट दिखा दूंगा, देख लीजिए कंपनी का नाम आप खुद ही देख लीजिए, मैं बोलूँगा तो हो सकता है गलत हो जाए, देख लोगे तो कंफर्म हो जाएगा। और ये सारी चीज़ें देती है company, dividend, stock split, bonus, सारी चीज़ें देती है ये कंपनी, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ी जानकारी देता हूँ। कंपनी का नाम है Cochin Shipyard Ltd और ये सर स्टॉक अभी तक चला नहीं था, पहले तो ये गिरा हुआ था, अब थोड़ी बहुत चलना स्टार्ट कर रहा है, ठीक है। तो ये तेरह हज़ार करोड़ की कंपनी है, 1.7% का डिविडेंड निकाल के देता है, बहुत अच्छा है। इसका पी भी देखेगा तो केवल 36 है सर, मतलब महंगा नहीं है, बिल्कुल महंगा नहीं है, ठीक है, केवल 36 है। डिविडेंड देख लो, मतलब अच्छी चीज़ है। और अभी तक चला भी नहीं है, देख लीजिए अभी तक चला भी नहीं है। तो बिज़नेस के बारे में समझोगे तो और ज़्यादा अच्छा लगेगा। कंपनी क्या करती है, ये सारे टाइप के, एक दो नहीं सर, सारे टाइप के जो है ये वेसल्स बनाती है, रिपेयर भी करती है उसको, री मतलब रिफिट भी करती है उसको, जितने भी टाइप के होते हैं सभी के ऊपर जो है काम करती है। अपग्रेड, अपग्रेडेशन होता है, अपग्रेड करती है उसको, लाइफ एक्सटेंशन होता है, एक्सटेंशन होता है, ठीक है, शिप्स वगैरह का, ये सारी चीज़ों से रिलेटेड ये कंपनी काम करती है, ठीक है। बिल्ड, रिपेयर और भी बड़े बड़े शिप आपको देखने को मिल जाएंगे उसके लिए। 45 शिप कंपनी के पास जो है, जो आउटसाइड क्लाइंट है सर, इंडिया के बाहर वाले क्लाइंट है, सोच लीजिए ये सारी चीज़ों की डिमांड इंडिया में बहुत है। आप जितने भी मतलब शिप से रिलेटेड देखोगे तो सारे स्टॉक्स दौड़ रहे हैं, क्योंकि अब इंडिया एक्सपोर्ट करना स्टार्ट किया है, पहले इंपोर्ट करते थे। अभी देखो ये हमारा भारत देश है और ये चाइना है, ठीक है, सी से मान लेते हैं चाइना, ठीक है, इंडिया। अब हुआ क्या, कि चाइना हमें प्रोडक्ट बेचता है, तो भाई यहाँ से स्टार्ट हुआ ना चीज़, स्टार्टिंग पॉइंट कहाँ है यहाँ, तो इसने अपना कंटेनर भेजा, अपना शिप भेजा, तो हमसे पैसा लिया, हमने उनको पेमेंट किया, हमने उनको पेमेंट किया, तो फ़ायदा चाइना को हुआ, ठीक है। लेकिन अब इंडिया ऐसा नहीं करता, इंडिया अब खुद प्रोडक्ट को बेचता है, खुद भेजता भी है, बेचता भी है। इंडिया का सबसे बड़ा पोर्ट अदानी पोर्ट, और भी गुजरात पोर्ट है, बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अब क्या है कि सर इंडिया एक्सपोर्ट के मामले में आ चुका, तो शिप भी हमारा ले जाने का पैसा भी लेंगे, शिप का भी बिजनेस हो जाता और एक्सपोर्ट का भी बिजनेस हो जाता, और ये और भी बड़े लेवल में बिजनेस करने की कोशिश करें। इंडिया का मतलब फर्स्ट बोल सकते हैं कि ग्रीनफील्ड शिपयार्ड है इंडिया का, इसकी कैपेसिटी वन लाख टेन थाउजेंड है, ऐसा है करके, ठीक है। डी डब्ल्यू टी ये लोग बोलते हैं करके ये अपनी कैपेसिटी में। कोलकाता हो गया, मुंबई हो गया, इंटरनेशनल शिप रिपेयर फैसिलिटी भी ये लोग प्रोवाइड करते हैं। इंटरनेशनल से कहीं से भी कोई आता है तो वो करता है, बहुत सारे अमेरिका भी आता है भारत के पास सर ये अपना काम करवाने के लिए। और इनके पास सर रेपुटेटेड क्लाइंट है, रेपुटेटेड जो बड़े बड़े क्लाइंट आपको देखने को मिलेंगे ना, उनके लिए कंपनी जो है काम करती है, ऐसा है करके। तो ये कंपनी बहुत सही है, मैं आपको बोल सकता हूँ। और इनका एक्सपेंशन प्लान भी, एक्सपेंशन मतलब बिजनेस को और बड़ा बढ़ाना, ठीक है। और ये वेस्ट बंगाल में अपने बिजनेस को और बढ़ा के जो है न्यू फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है ताकि कंपनी और आगे जाते हुए नजर आए। कंपनी की सब्सिडरी भी देखने को मिल जाएगी जो कि कंपनी के लिए काम करती है, ऐसा है, ठीक है। और 2030 तक का कंपनी ने प्लान कर रखा है सर कि 2030 तक हमें किस तरीके से बिजनेस करना है और किस तरीके से अपने आप को ग्रो करना है, ऐसा है। तेरह हज़ार करोड़ की कंपनी है, डिविडेंड वगैरह आप लोगों ने देख ही लिया होगा। और 73% प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी है, कितना? 73%। और कंपनी के पास सर 4300 करोड़ का रिजर्व है भाई, और केवल 550 करोड़ का बोरोइंग है। साढ़े तीन हज़ार करोड़ तो कंपनी के पास फालतू बच गए, तभी तो कंपनी आपको भर भर के पैसा दे रही है डिविडेंड में। साथ में कंपनी के पास 1553 करोड़ का कैश फी है, नेट कैश भी आपको देखने को मिल रहा होगा, ऐसा है सर। और यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर्स क्या, डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स भी कूद कूद के ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। तो आप आपको बिजनेस समझना होगा, कंपनी के ऑर्डर बुक पर ध्यान देना होगा और सब कुछ आप देखोगे तो आपको सही लगेगा। टाइम लगेगा बिजनेस को समझने में। देखो क्या सही लग रहा है आपको। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में भी ओपन कर सकते हो, जहां पर डीमेट अकाउंट फ्री होगा, डिलीवरी चार्जेस फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।